Hi friends, good morning and welcome back to the official channel of TaxAJ. तो TAXAJ में हमने आज से अराउंड पाँच साल पहले स्टार्ट किया था as a C A firm. Basic सा एक सी ए फर्म जैसे लोग करते हैं, जॉब छोड़ के मैंने स्टार्ट किया था। बट बट ग्रेजुअली बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो मैंने कभी अपने आर्ट आर्टिकलशिप के टाइम पे या पहले भी नहीं करी थी और मुझे उत, उतना अच्छा एक्सपोजर नहीं मिल पाया था। मैंने जहाँ से आर्टिकलशिप करी थी या फिर मैंने बहुत जगह ये देखा है कि आजकल के जो फर्म्स हैं वो क्या बोलते हैं स्पेसिफाइड होते हैं कि कहीं अगर जीएसटी का काम है तो बस वही है, कहीं अगर एम एमसीए का काम है तो बस वही है, तो ऐसे रहता है, तो एक तरीके का फुल एक्सपोजर मिल नहीं पाता। तो बेसिकली यहाँ पे जो है आप जैसे मतलब हमारे साइट पे भी देख सकते हैं कि हम ऑलमोस्ट सारी चीज़ें करते हैं जो कि एक सीए या CS को करना चाहिए, because we are a team of CA CS and मेरे ब्रदर लॉयर भी हैं अब। तो ये कंप्लीट एक्सपोजर। तो हमें हाँ तो हमने अभी एक इनिशिएटिव स्टार्ट कराया to give the practical training to the candidates. आज के डेट पे जब आप ग्रेजुएशन कर भी लेते हैं तो भी उसके बाद भी the practical experience that you have is zero. और जब आप जॉब में जाते हैं तो वो कहते हैं हमें एक्सपीरियंस चाहिए। एक्सपीरियंस बेसिकली उनको ये नहीं कि आप पाँच साल कहीं जॉब करो, बेसिकली ये कि आपका एटलीस्ट वर्किंग नॉलेज तो हो जिस चीज़ के लिए वो आपको पे करेंगे। तो मेरे यहाँ इंटर्नशिप में जब भी लोग हैं आते हैं तो बेसिकली ये दिखता है कि कुछ नहीं आता। ग्रेजुएशन के बाद थ्योरेटिकल नॉलेज तो बहुत लोगों को रहती है और प्रैक्टिकल नहीं रहता है। तो इसीलिए हमने स्टार्ट किया है TaxAcademy, ठीक है। तो उसमें बेसिकली हम क्या करेंगे, हम आपको एक जनरल जो कोचिंग होती है वो नहीं देंगे यहाँ पे, ठीक है। Do not think कि हम आपको इनकम टैक्स या जीएसटी अकाउंटिंग पढ़ाएंगे बुक खोल के, नहीं। यहाँ प्रैक्टिकल वर्ल्ड में जो भी चीज़ें आपको नीड पड़ेंगी वो हम आपके लिए वो चीज़ें आपको बताएंगे। जैसे अकाउंटिंग में आपको अगर अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं आपके, तो हम आपको अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर लेटेस्ट जो भी होते हैं, जैसे कि जोहो हो गया, टैली हो गया, बिजी हो गया, क्विकबुक्स है, मार्ग है, ऐसे करके बहुत सॉफ्टवेयर्स हैं जो प्रैक्टिकली आपको नीड पड़ती है, तो हम आपको वो सॉफ्टवेयर यूज़ करना सिखाएंगे। तो आपको उसके लिए बेसिक क्या है, अकाउंटिंग की नॉलेज चाहिए होनी, अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स आपके मतलब चाहिए होने क्लियर। उसके बाद हम आपको पूरी एक प्रैक्टिकल नॉलेज देंगे, सो that इसके बाद आप कहीं भी जाके जॉब अगर करने जाते हैं तो आप कॉन्फिडेंट रहेंगे कि आपको आता है। एक तो कोर्स ये है। सेकंड is आपका GST certification course. यहाँ हम आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन से लेके GST return filing, GST refund, amendments और भी प्रैक्टिकल चीज़ें जो भी होती हैं, जैसे कि आरसीएम, ई वे बिल, इनवॉइसिंग, इस तरीके के प्रैक्टिकल चीज़ें जो आपको नीड पड़ती है हम आपको वो बताएंगे। उसके बाद है आपका इनकम टैक्स का कोर्स। यहाँ हम आपको all types of income tax return filing सिखाएंगे, I T R one से I T R seven तक, एंड सोर्सेज ऑफ इनकम के बारे में भी थोड़ी बहुत आइडिया देंगे। थ्योरी हम नहीं समझा रहे हैं यहाँ पे, फिर से हम आपको कह रहे हैं थ्योरेटिकल नॉलेज आपको चाहिए होना, हम आपको बेसिक्स ही बताएंगे, हम आपको प्रैक्टिकल एक्सपोजर देंगे। उसके बाद है Payroll Management Certification Course. यहाँ हम आपको एक कंपनी का पूरा का पूरा पेरोल मैनेज कैसे करते हैं वो बताएंगे। एक एम्प्लॉय को हायरिंग से लेके उसकी पे स्लिप्स बनाना, उसकी लीव मैनेज करना, उसका टैक्स स्ट्रक्चर करना, प्लान पे आउट देना, इनकम टैक्स सेविंग करना, इस तरीके की सारी चीज़ें। ये तो चार कोर्स था। उसके बाद एक और है जो हमने अभी ऐड करा हुआ है, जो कि आप हमारे साइट पे भी जाके देख सकते हैं, Secretarial फाइलिंग कोर्स। यहाँ पे हम आपको एमसीए की मेजर फाइलिंग सिखाएंगे। That will include basics of the company law, उसके बाद कंपनी रजिस्ट्रेशन, उसके बाद एनुअल फाइलिंग के लिए जो भी चीज़ें होती हैं वो, एंड कुछ कुछ फॉर्म्स जैसे कि for the change of address, change of director, M G T seven, A O C four वो गई, ये सारी बेसिक चीज़ें हम आपको यहाँ पे सिखाएंगे ताकि आप एक नॉर्मल एमसीए का काम किसी भी फॉर्म में जाके कर पाएंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें ही आपको रेगुलर रेगुलर काम पड़ती है। इसके बाद जो भी चीज़ें हैं वो तो काफ़ी काफ़ी कम टाइम पे रहता है, बट ये सारी चीज़ें हैं ऑलमोस्ट मतलब हर साल एनुअल फाइलिंग के टाइम पे आपको एटलीस्ट मतलब हमारे यहीं जैसे कि हम ढाई सौ से तीन सौ, पाँच सौ एम सी ए फाइलिंग तक करते हैं, तो हमें उस टाइम पे फुल टाइम में ना सही, हम एटलीस्ट इंटर्नशिप टाइप में या तीन महीने के लिए चाहते हैं कि कुछ लोगों को मतलब हायर करें, बट उनको प्रैक्टिकल नॉलेज भी नहीं रहता है। तो यहाँ ये करने के बाद मेन बेनिफिट ये रह, ये रहेगा कि आपको जॉब भी अपॉर्चुनिटी हम दे सकते हैं। हमारे ही बहुत सारे कस्ट-, कस्टमर जहाँ पे दे नीड अ अकाउंटेंट, जहाँ पे उनको काम आए, बट यही रहती है दिक्कत कि हम यहाँ पे मतलब हायरिंग करने के लिए रहते हैं बट हमें सूटेबल कैंडिडेट ही नहीं मिलता। तो आज की डेट पे ये नहीं है कि जॉब नहीं है, ये है कि सूटेबल कैंडिडेट नहीं है। लोगों को सैलरी बहुत चाहिए होता है लेकिन काम के नाम पे ज़ीरो। काम के नाम पे मतलब आपको थ्योरेटिकली नॉलेज से सिर्फ नहीं काम चलता। बुक पढ़ के आपको कोई भी कंपनी जॉब नहीं देगी, आपको प्रैक्टिकल नॉलेज भी होनी चाहिए। तो ये कोर्सेज कर लेने और भी बहुत सारी हैं चीज़ें। आप अगर मतलब हमारे साइट पे जाके W W W dot TaxAJ dot com पे जाके कोर्स बोल के एक फील्ड है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं कि हमने सारे कोर्सेज के बारे में डिटेल, सेशन, चार्जेस, क्राइटेरिया, और ये जो कोर्सेज लेंगे ये CA या CS ही लेंगे, जैसे कि मैं लूँगा और भी रहेंगे, जो भी रहेंगे वो प्रोफेशनल्स ही लेंगे, कोई भी ऐसा नहीं रहेगा कि आपको नॉर्मल कोई भी और करेगा, so that you get a quality knowledge. तो जल्दी से जल्दी आप स्टार्ट करें। आपको अगर कोई भी और डाउट है तो नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट्स पे या ईमेल आईडी पे आप अपने क्वेश्चंस रेज कर सकते हैं। अभी तक हमने एक भी सेशन स्टार्ट नहीं करा हुआ है क्योंकि ये स्टार्ट ही हम कर रहे हैं नए साल से। इनिशिएटिव ही हमने अभी स्टार्ट किया क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पे और बहुत सारे जगह से इंक्वायरीज थी, थी मतलब ये कि सर हमें ये इस, इसके बारे में और जानना है, इसके बारे में और पढ़ना है, तो we have started this as a initiative TaxAcademy. तो ये बेसिक्स थी जो मुझे लगा कि आपको पहले एक बार बताना चाहिए कि ये है क्या। ये नॉर्मल कोचिंग नहीं है और इसकी कोर्स फीस भी बहुत ज़्यादा रीजनेबल है, जो आप साइट पे जाके देख सकते हैं। फिक्स नहीं है अभी क्योंकि अभी सिंस स्टार्टिंग है, तो आप अगर पहले रजिस्टर करते हैं तो शायद आपको कॉस्ट इफेक्टिव भी पड़े। ग्रेजुअली जैसे जैसे इंक्वायरीज आएंगी या फिर एनरोलमेंट्स मतलब होंगी वैसे करके उसकी चार्जेस भी मे बी बढ़ें या फिर जो भी हो। और इसका बेनिफिट ये है कि आपको आगे जाके जॉब भी मिल जाएगा, शायद हम ही रख लें अगर आप सही हैं तो, नहीं तो हमारे पास तो corporates from all over India हैं। और अगर नहीं भी आपको जॉब करना है, आप जॉब में भी हैं, फिर भी आपको जैसे कि आप किसी भी कम कंपनी में हैं, वहाँ आप अकाउंटेंट हैं, आपको जीएसटी अगर आप सीख जाते हैं या टीडीएस सीख जाते हैं या पेरोल सीख जाते हैं, कोई भी और काम सीख जाते हैं, तो आपको वहीं पे और इंक्रीमेंट भी मिल सकता है। तो इस तरीके से आप भी जानते हैं practical knowledge होने के कितने फ़ायदे हैं। So do not wait for more, you can reach out to us and we will be happy to entertain you. Thank you so much. Think tax, think TaxAJ.